सीरीज की शुरुवात ये हैं में ऐक प्रॉटोनियम थेक्टरी दिखाय जाता है। जहां बहुत सारे बरकर्स काम कर रहे होते हैं और फिर हमें ènे को believes उटा कर रहे हैं। और वहां के लोग कुछ नहीं दर पाते, एक सीम कर, नेक सीम में हम दो भायों को देखते हैं, जिसमें से एक का नाम 12 और दूसरे का नाम 9 होता है, वो दो एक नए स्कूल में एडमिशन लेने जाते हैं, स्कूल में उने एक लीजा, मिशीमी नाम की लड़की दिखाई देती ह इसके बाद हमें क्लास का सीम दिखा जाता है, जहां 12 और 9 का इंट्रोड़क्शन चल रहा होता है, दूसरे दरफ हमें एक आदमी को देखते हैं, जो शीवा जाकी नाम के रिटार डिटक्टर को एक वीडियो दिखाता है, वीडियो में हम देखते हैं कि इस्वनिक्स नाम क खतरनाक आतंगवादी का सम्मी को देखते हैं, जो बेसिकली एक वर्निंग दे रहा होता है कि इस शहर में अधिरा हो जाएगा और एक जोड़दार ब्लास होने वाला है, वो लोग इस बाद को सीरियसली नहीं लेते हो, थोड़ा इग्नोर कर देते हैं, इसके बाद हमें फ को देखते हैं, जिनके हाथ में बहुत सारे डॉल होते हैं, और फिर हम देखते हैं कि शहर की बिजली की बाई टूट रही होती है, और दूसी तरफ हम देखते हैं कि नाइन अटल डॉल को एक जगा एक खटा कर रहे होते हैं, इसके बाद हम देखते हैं, जो कि अपने फोन सकते हो लाइन जल्दी से लीजा को कॉल करता है और पूछता है तुम हमारा साथ दोगी यह वहीं पर मरोगी लीजा कहती है कि मैं तुम्हार साथ तुम पछाने के लिए 12 देखता है लिकी पास बीजसी मर्स घाता है इसके बाद जहां bomb blast हुआ था वहां का scene दिखाय जाता है वहां पर बहुत सारे media वाले होते हैं जो इस news को cover कर रहे होते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि सारे police एक meeting कर रहे हैं और cybercrime वाले बोलते हैं कि इस video को track करने में थोड़ा time लगेगा इसके बाद scene shift होता है और हम देखते हैं कि वो आतंगबादी एक और bomb blast की तयारी कर रहे होते हैं वो लोग एक और bomb बना रहे होते हैं फिर हमें 9 दिखा जाता है जो कि police station में ही bomb लेकर गुस रहा था और bomb को police station में ही show कर चला जाता है और फिर से एक video बनाता है और उसको पब्लिक ली post कर देता है जिसे वो दूसरे धमाके की जानकारी code word में देता है लेकिन police code को decode नहीं कर पा रही थी इसके बाद शिवा जाकी police की head को call करता है और बोलता है कि मैंने code को decode कर लिया है और शायद ये bomb blast police station में ही होने वाला है इसके बाद team लीजा पे shift होता है और हम देखते हैं कि लीजा police station के सामने खड़ी होती है और 12 भी उसके साथ होता है और कुशी देवाद police station में जोड़दार धमागा होता है इसके बाद हम फिर से शीवाजाकी को call बे बात करते हुई ही देखते हैं और police के head उसको बोलता है कि तुम्हें information देने में देरी हो गई है इसके बाद शीवाजाकी को duty join करने को कहता है अब शीवाजाकी police station पहुन जाता है duty join करने फिर head of police शीवाजाकी को एक लड़के की sketch देता है और इसको ढूनने को बोलता है और फिर आतर्मादी की team एक वीडियो पुलिस के पास भेज़ देता है वीडियो पूरा देखने के बाद शीवाजाकी के studio आता है अपना एक वीडियो रिकॉर्ट करता है उसमें वो बोलता है कि मुझे पता है कि बॉम कहा है इस अट शीवाजाकी इसलिए करता है ताकि वो ल को अधियान बटका सके बॉम को डिटेक्ट कर सके और फाइलवर्ट में लोग बॉम को कर लेते। सीवाजाकी को फॉलाइट में देखते हैं उसके ले जा रहा है अब उन लोगों के पास बहुत सारे सुबूत जमा हो चुके हैं लेकिन फिर भी वो पता नहीं लगा सकी कि आतलवादी कौन है इसके बाद हम लीजा को देखते हैं जो 12 को बोल वही होती है कि मुझे अकेला छोड़ दो मुझे अकेला रहना है मेरा पीशा मत करो ये बोलकर लीजा वहां से जारी हो तब ही कुछ पुलिस लीजा को पकड़ने की कोशिश रहती है लेकिन 12 जल्दी से अपनी बाई पिर लीजा को बिठा कर वहां से भाग जाता है लीजा 12 से पूँचती है कि क्या तुम सबको मार दो कि और 12 जोर जोर से हसने लगता है फिर लीजा भी हसने लगती है और बोलती है कि बहुत दिनों बाद मैं इतनी खुश हूँ अब यह सीन में 9 और 12 लीजा के बारे में बात कर रहे होते हैं और 9 नहीं चाहता है कि लीजा यहां उनके साथ रहे क्योंकि वो साथ रहेगी तो लीजा की जान को खत्रा हो सकता है युकि आप पुलिस उनके पीछे पाड़ चुकी है सीन काई नेक्स सीन में हमें एक फ्लाइट को देखते हैं उसमें एक लड़की उतर दी है जिसके नाम पाइव होता है उसका पूरा फेस तो नहीं दिखाया जाता है कि उसके राइदे भी कुछ ठीक नहीं ने तरा रहे थे इसके बाद हम 9 और 12 को एक ट्रेन में देखते हैं वो दोनों ट्रेन में एक टाइम बाम लगाने आये होते हैं इसके बाद हमें कई करते हैं इसके लोगों का पैसा घपला करने का आरोप होता और उन लोगो का पूचता है कि उन लोगों का क्नेक्शन आतरवादी से तो नहीं हैं इसके बाद दोनों भाई को देखते हैं जो भी वी ट्रेंट में बॉबाइल दिएक्टिवेट करने चाहा रहे होते हैं लेकिन फुन में नेटवर्क ना होने के कारण वह इसा नहीं कर पाते हैं चाहिए कि सारी शहर का न लिए हम कुछ नहीं कर सकते हैं, इसके बाद हम नाइन को देखते हैं, जो ट्रेंग की कोडिंग करके तरेंग की कोशिश कर रहा हुता है, लिगिन कोई फाइदा नहीं होता, उसे कुछ पता ही नी चलता और ये एक तरह का ट्रैप होता है, अब नाइन खुले आगों से, एक लगाता हुए सपना देखता है, जहां पे हमें एक और फनेश दिखाया जाता है, और हमें वहां एक लड़की दिखाई देती है, जिसको हमें कुछ दिर पहले देखाता है, जिसका नाम फाइव होता है, नाइन बहुत ही जादा दर जाता है, क्योंकि उसके पीछ पढ़ च होतने होते हैं, और वह कुछ भी नई पता ह यंविद्गा बनेवाला इज वेँ चाहिए, इसके बाद हमें डिखाया जाता है जो था इसको जαता है, एक हम डिखाच सब्सक्राइब बहुत डरी हुए होते हैं तो फोन पर ईक मैसेज आता है जो कि फाइब की दरफ से होता है तो पुरिस को लगता है वे समूल का इया है लेकिश बहुता है और उन दोनों को यह समझ में आ जाता है कि यह सब फाइब नहीं किया है पर शीवाजागी को दिखा जाता है जो पूरी तरह से शूर होता है कि वह मैसेज उनका नहीं है किसी और का इसके बाद डिरेक्टर बोलता है कि हमें जाना चाहिए उस बॉम्म को डियक्टिवेट करने कहां जाता है लेकिन लोग नहीं मंते उसके लिए था पार इसलिए लिए उसको लेकर लोग यह इरपोर्ट काशी मिखा जाता है दोनों भाई अपना हुलिया चेंज करके एरपोर्ट में जाते हैं फिर हम 5 को CCTV रूम में देखते हैं जो हर्ची इस पेना अज़र रख रही होती है और वहाँ पे हम बहुत सारे पुलिस को देखते हैं जो स्फिनिक्स के बारे में सब को अलट कर रहे होते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि 5 में दोनों को अपने जाल में फसाल लिया होता है और 9 जब स्क्रीन के तरफ देखता है तो उसको पता चलता है कि 5 उसको शेस की तरह गुमा रही होती है इसके बाद 9 और 12 बहां से दौरते हुए बहार में लगते हैं उसके बाद हम देखते हैं कि आंदर बार सब देखने के बाद कॉंड रहुत reopen पोरे मिलेटें को प्रेक्षास करते हैं उसके घ्लिए delivery उतिक आ वहां जाता है लेकिन दोनों दुसरी का फेस नहीं देख पाते हैं लिजर को कॉल करते हैं लीजर बोलती कि मैं पर हूं और यहां बाम लगा हुआ है और यह 20 मिनिक्स में फट जाएगा पर नाइन को सारा प्लाइन समझा जाता है कि फाइब ने बंद कर दिया होता है उन जाता है इसके बाद सीम बीजा पर शिफ्ट होता है कि खुद को एक रसी से बांद दो प्लें से कूछ जाना वह वैसा ही लेकिन जब वो कूछती है तो रसी फट जाती है इसके बाद हम फाइव को देखते हैं जो शीवाजा की गंटूर गूम में होता है और उसकी बाद रजाद से बाद से बता हैं जब वार्यों से पूश्ता है लेकिन लोगों में से कुसी को कुछ नहीं पता सलता है इसके बाद हमें 5 को दिखा जाता है लीजा उसके कबजे में होती है वो लीजा को बोलती है कि 9 और 12 को कॉल करने को ताकि उसको आटमिक बॉम के बारे में पता चल सके है इसके बाद हम देखते हैं कि दोनों को पता से जाता है कि लीजा 5 के कबजे में है तो 12 उसको बचाने ज को देखेए को और पार देखेए और तो मुझे कर दोंगे और तुम दोनों बच जाओगे वह बारे में बता देता है कि वह बांब लोकर में और फिर फाइव बॉब को डिया जल्दी से फाइव पुछ पुलिस को इसकूल बेच जेती और हम देखते हैं कि नाइन बॉब लेकर जा रहा होता है और वो सीधा बॉब लेकर प्रिस्टेशन जाता है और बोलता है कि मुझे शीवाजा की से मिल्ला है प्रेस मीटि बुलाने को भी बोलता है इसके बाद हम वाइब को देखते हैं और फ्रेस में लिए ट्रक मिले जाते है और वहां एक और ट्रक आजाता है जो कि 5 को होता है उसको 9 से कुछ लेना होता है दोने ट्रक में फाइट होने लगती है और सही मौका देखती हुए वह वहां आ जाता है 12 इसके बाद एक अमेरिकन एजिन 5 पे गन पॉइंट करता है और 5 उसको डिरेक्ट शूट कर देती है और वही मढ़ जाता है उसके बाद क इसके बाद इस फिनिक्स के एक और वीडियो आती है इसके बता चलता है कि बाद 10 बुचे ब्लास होने वाला है यह सुनकर सारी पुलिस और सारी लोग बहुत डर जाते हैं और वहां 12 को देखते हैं जिसकी हालत बहुत खराब होती है इसके बाद हमें आसमार में कुछ प्ल जाता है जहां 12 वालीजा 9 के पास आते हैं 9 बोलते हैं कि हम दोनों मेंसे नाहीं कुछ बोलूगा मैंने तुम दोनों को माफ कर दिया इसके बाद पीनों खेले लगते हैं इसके बाद शाम हो जाती है और शीवजा की उनको ढून लेता है और उनको अर्स करने पहुंच जात है इसके बाद 9 जिमोर दबाने ही आला होता है कि शीवजाकी उसको रोकने के बूलता है और नाहें की हला ठीकना होने के करने को भीधической हो जाता है इसके बाद हमये रात का सीम निild Concept अजाता है और